ओम स्री परमात्मने नमहा चौथा प्रक्रण सूत्र पांच ब्रह्मा से चीटी प्रयंत चार प्रकार के जीवों के समू में ज्यानी की ही इक्षा और अनिक्षा को रोकने में सामर्थ है जिस प्रकार ज्यानी एम अग्यानी के कार्यों एम वैवारों में भिन्यता दिखाई देती है उसी प्रकार ज्यानियों तथा अग्यानियों द्वारा निर्मित सास्त्रों में भिन्यता दिखाई देती है सभी ग्यानियों की एक ही द्रिष्टी होती है किन्तु अग्यानियों में सभी की द्रिष्टी भिन भिन होती है दादू ने कहा है कि जे पहुचे ते कहीं गए तिन की एक बाती सबय सयाने एक मती उनकी एक जाती ग्यानी के कोई संप्रदाय नहीं होते उनकी कोई जाती नहीं होती उनमें मतभेद नहीं होता सिध्धानतों वा कारों में भिन्निता नहीं होती वे सब ही एक ही बात कहते हैं जो सत्त है वही कहते हैं असत्त अनेक प्रकार के होते हैं किन्तु सत्त एक ही है एक बार एक नियाधीस ने दस गवा बुलाए वकील दस ही सूफी पकड़ कर ले गया नियाधीस ने कहा कि मैं इन दस सूफीों को एक ही गवा मानूंगा क्योंकि सभी सूफी एक ही बात कहते हैं अता यह एक ही गवा हुआ नो कोई दूसरे लाओ यह ग्यानी का धंग है किन्तु अग्यानियों के अनेक धंग है अनेक विचार है अनेक सिध्धान्त है यहां तक कि उनके धर्म और इस्वर भी अनेक है आत्माएं भी अनेक है किन्तु ग्यानी इस सब के पार एक की ही अनभूती करता है समस्त स्ट्रश्टी को एक समस्ता है कुछ अज्यानी कहते हैं कि एक्छाएं छोड़ो, वासनाएं छोड़ो, संसार छोड़ो लोग, मो, माया, मम्ता, धन, दौलत सब छोड़ो तब तुम्हें ग्यान होगा वह छोड़ने को पाने का नियम मानते हैं किन्तु ग्यानी जनक कहते हैं कि ब्रह्मा से लेकर चीटी प्रयंत चार प्रकार के जीव समूहों में कोई भी अपनी इक्छा को और अनिच्छा को रोकने में समर्थ नहीं है स्रश्टी का निर्माता जिसे ब्रह्मा कहते हैं वो भी इक्छाओं से ग्रस्त है स्रिष्टी निर्माड की उसकी भी इक्षा है विश्णु महेस इंद्र आदी अनेक देवी देवता भी इक्षाओं एम वासनाओं से ग्रस्त है फिर मनुस पसु पच्छी जीव जन्तु अपनी इक्षाओं कैसे छोड़ सकते है इन सब में केवल आत्म ग्षाओं ही इन इक्षाओं और अनिच्छाओं दोनों को रोकने में समर्थ है अन कोई नहीं इसलिए छोड़ने से ग्षाओं नहीं होता बल्कि ग्षाओं आवस्था में जब सत्त का बोध हो जाता है तो जो असार है वो अपने आप छूड़ जाता है छोड़ना नहीं पड़ता ग्यानी जनक के सत्य प्रती का यही सार है कि पाना ही नियम है छोड़ना नियम नहीं है क्या छोड़ना है और क्या ग्रहन करना है या ग्यानी विवेक से निर्धारित करता है कोई विरला ही आत्मा को अद्वे और जगदिश्वर रूप में जानता है वह जिसे करने योग मानता है उसे करता है जनक कहते हैं कि संसार में नए नए मुखोटे लगा कर अनेक लोग ज्यानी बने घूमते हैं कोई नंग धनंग, कोई चिम्टा लिए, कोई त्रिसूल लिए, कोई खपर वा खोपड़ी लिए कोई तिलक छापा लगाए, कोई धूनी रमाते, कोई पंच जागनी तब करते कोई घंटा घडियाल बजाते, ना जाने किस-किस भेश वा रूपों में देखे जा सकते हैं फिर कोई द्वैत वादी, कोई अद्वैत वादी, कोई निरंकारी, कोई सनातनी, कोई कबीर पंती, कोई नानक पंती, कोई शैव, कोई वैशनों आदी किन्तु इनमें विर्ला ही कोई आत्मा को अद्वय चानता है कि आत्मा एक ही है एवं यह संपूर्ण स्रष्टी उसी का फैलाव है वही आत्मा जगदिश्वर है उसी से स्रष्टी है स्रष्टी वा आत्मा तथा इस्वर भिन नहीं है स्रश्टी वा स्रश्टा भिन नहीं है ऐसा कोई विरला ही जानता है एवम उसे जानने वाला ही ग्यानी है ऐसा ग्यानी जिसे करने योग मानता है वही करता है किसी दूसरे के अधीन होकर नहीं करता उसे किसी का भै भी नहीं है क्योंकि वह मनवा अहंकार से उपर उठा चुका है भै मात्र द्वैत के कारण होता है अद्वैत में भै होता ही नहीं राजा जनक ने अपने पूछे गए प्रस्णों का उत्तरसार संचेप में रख दिया इति स्री अश्टा वक्रिगीतायाम चतुर्थ प्रक्रण समापतम। ओम शांती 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 ओम स्री पर्मात्मने नम्हा चौथा प्रक्रण सूत्र पाँच ब्रह्मा से चीटी प्रयंत चार प्रकार के जीवों के समू में ज्यानी की ही इक्षा और अनिक्षा को रोकने में सामर्थ है जिस प्रकार ग्यानी एम अग्यानी के कार्यों एम वैवारों में भिन्निता दिखाई देती है उसी प्रकार ग्यानियों तथा अग्यानियों द्वारा निर्मित सास्त्रों में भिन्निता दिखाई देती है सभी ग्यानियों की एक ही दृष्टी होती है किन्तु अग्यानियों में सभी की दृष्टी भिन भिन होती है दादू ने कहा है कि जे पहुचे ते कहीं गए तिन की एक बाती सबय सयाने एक मती उनकी एक जाती ग्यानी के कोई संप्रदाय नहीं होते उनकी कोई जाती नहीं होती उनमें मतभेद नहीं होता सिध्धानतों वा कारों में भिन्निता नहीं होती वे सब ही एक ही बात कहते हैं जो सत्त है वही कहते हैं असत्त अनेक प्रकार के होते हैं किन्तु सत्त एक ही है एक बार एक नियाधीस ने दस गवा बुलाए, वकील दस ही सूफी पकड़ कर ले गया, नियाधीस ने कहा कि मैं इन दस सूफीयों को एक ही गवा मानूंगा, क्योंकि सभी सूफी एक ही बात कहते हैं, अता यह एक ही गवा हुआ, नो कोई दूसरे लाओ, यह ग्यानी का ढग ह अनेक विचार हैं, अनेक सिध्धानत हैं, यहां तक कि उनके धर्म और इस्वर भी अनेक हैं, आतमाये भी अनेक हैं किन्तु ग्यानी इस सब के पार एक की ही अनगूती करता है, समस्त स्रष्टी को एक समस्ता है, कुछ अग्यानी कहते हैं कि एक्छाएं छोड़ो, माया, ममता, धन, दौलत सब छोड़ो तब तुम्हें ग्यान होगा वो छोड़ने को पाने का नियम मानते हैं किन्तु ग्यानी जनक कहते हैं कि ब्रह्मा से लेकर चीटी प्रयंत चार प्रकार के जीव समूहों में कोई भी अपनी इक्षा को और अनिच्छा को रोकने में समर्थ नहीं है स्रिष्टी का निर्माता जिसे ब्रह्मा कहते हैं वो भी इक्षाओं से ग्रस्त है स्रिष्टी निर्माड की उसकी भी इक्षा है विश्णु महेश, इंद्र आदी, अनेक देवी देवता भी इच्छाओं एम वासनाओं से ग्रस्त हैं फिर मनुस पसु पच्छी जीव जन्तु अपनी इक्छाओं कैसे छोड़ सकते हैं इन सब में केवल आत्म ग्यानी ही इन इक्छाओं और अनिक्छाओं दोनों को रोकने में समर्थ है अन कोई नहीं इसलिए छोड़ने से ग्यान नहीं होता बलकि ग्यान आवस्था में जब सत्त का बोध हो जाता है तो जो असार है वो अपने आप छूड़ जाता है छोड़ना नहीं पड़ता ग्यानी जनक के सत्त प्रती का यही सार है कि पाना ही नियम है छोड़ना नियम नहीं है क्या छोड़ना है और क्या ग्रहन करन या ग्यानी विवेक से निर्धारित करता है। सूत्रच है कोई विरला ही आत्मा को अद्वे और जगदीश्वर रूप में जानता है। वह जिसे करने योग मानता है उसे करता है। जनक कहते हैं कि संसार में नए नए मुखवटे लगाकर अनेक लोग ग्यानी बने घूमते हैं। कोई नंग धरंग, कोई चिम्टा लिए, कोई त्रिसूल लिए, कोई खपर वा खोपड़ी लिए, कोई तिलक छापा लगाए, कोई धूनी रमाते, कोई पंच जागनी तब करते, कोई घंटा घडियाल बजाते, ना जाने किस-किस भेस वा रूपों में देखे जा सकते हैं फिर कोई द्वैत वादी, कोई अद्वैत वादी, कोई निरंकारी, कोई सनातनी, कोई कबीर पंती, कोई नानक पंती, कोई शैव, कोई वैशनव आदी, किन्तु इन में विरला ही कोई आत्मा को अद्वै चानता है, कि आत्मा एक ही है, एवं यह संपूर स्रष्टी उसी का फैलाव है, वही आत्मा जगदिश्वर है, उसी से स्रश्टी है, स्रश्टी वा आत्मा तथा इस्वर भिन नहीं है, स्रश्टी वा स्रश्टा भिन नहीं है, ऐसा कोई विरला ही जानता है, एवम उसे जानने वाला ही ग्यानी है, ऐसा ग्यानी जिसे करने योग मानता है, वही करता है किसी दूसरे के अधीन होकर नहीं करता उसे किसी का भै भी नहीं है क्योंकि वह मन वा अहंकार से उपर उठा चुका है भै मात्र द्वैत के कारण होता है अध्वैत में भै होता ही नहीं राजा जनक ने अपने पूछे गए प्रस्नों का उत्तरसार संचेप में रख द इति स्री अस्ता वक्र गीतायाम चतुर्थ प्रक्रणम समाप्तम ओम शांती शांती शांती